तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे क्षेत्रमिति मेंसुरेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है गाइस, एक त्रिभुज की भुजाएं क्रमशः 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर की लंबाई की हैं, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए गाइस, सबसे पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है एक बटे दो इंटू लंबाई गुणे ऊंचाई। क्या होता है? सॉरी, आधार गुणे ऊंचाई होता है, आधार गुणे ऊंचाई। तो हमें ऊंचाई निकालनी पड़ेगी सबसे पहले। तो मान लेते हैं कोई एक त्रिभुज दिया हुआ है, ये आपका मान लेते हैं ए बी और सी, ये दिया हुआ है त्रिभुज, और इसकी भुजाएं क्रमशः क्या हैं, छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और, और आठ सेंटीमीटर की हैं। तो ये आठ सेंटीमीटर, एक ये आठ सेंटीमीटर, मतलब दो भुजाएं जब बराबर हो जाएं तो वो हो जाता है समद्विबाहु त्रिभुज। और एक भुजा कौन सी है, छः सेंटीमीटर की। तो देखिए ऊंचाई निकालने के लिए इस पर हमें लंब डालना पड़ेगा, तो इसको हाइट मान लेते हैं एच और ये बिंदु मान लेते हैं ओ। तो देखिए ओ भी कितना हो जाएगा, ये ये आपकी टोटल लंबाई छः है तो ये तीन हो जाएगी, तो ये कितनी हो जाएगी, ये भी तीन हो जाएगी। अब क्या कहता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, त्रिभुज, एक मिनट वेट कीजिए, त्रिभुज ओ ए सी में जाते हैं। त्रिभुज ओ ए सी में, ओ ए सी में हम लोग पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण स्क्वायर इक्वल टू, कर्ण स्क्वायर इक्वल टू Aadhaar square plus लंब स्क्वायर। तो कर्ण देखिए यहाँ पर कितना है, आठ, तो आठ का whole square is equal to आधार कितना है, आधार आपका तीन हो जाएगा तो तीन का होल स्क्वायर, और लंबाई कितनी है, एच, एच मानी थी तो एच स्क्वायर। तो यहाँ से एच स्क्वायर क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर हो जाएगा under root, sorry H square हो जाएगा आठ स्क्वायर माइनस तीन का होल स्क्वायर। तो एच कितना हो जाएगा आपका, एच अंडर रूट लग जाएगा, तो आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, और तीन का स्क्वायर होता है नौ। तो इसको बाहर निकालेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा अंडर रूट पचपन। तो हाइट आपकी आ गई, कितनी आ गई, अंडर रूट पचपन। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है, कैसे निकलेगा, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो आधार गुणे लंबाई या ऊंचाई। आधार कितना है ये तीन, तो तीन रख दिया, ऊंचाई कितनी है अंडर रूट पचपन। तो देखिए अब क्या करेंगे, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, आधार आपका टोटल कितना है, तो संपूर्ण त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें निकालना है गाइस। तो संपूर्ण त्रिभुज का क्षेत्रफल आपका नीचे जो भुजा है आधार, ये टोटल छः है, तो यहाँ पर छः रखेंगे, तो दो से ये काटेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा थ्री, तो सॉरी थ्री रूट पचपन।
ये आपका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो थ्री रूट पचपन आपका क्या आ गया आंसर, और वर्ग सेंटीमीटर में आया थ्री रूट पचपन, अंडर रूट में पचपन। लेकिन ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं मिल रहा है, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है आपका, एक समद्विबाहु त्रिभुज की परिमिति परिमिति बत्तीस सेंटीमीटर है। तो देखिए परिमिति क्या होता है, परिमिति समद्विबाहु त्रिभुज की परिमिति is equal to क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग। त्रिभुज की जो तीनों भुजाएं होती हैं उनका योग होता है परिमिति, तीनों भुजाओं का योग। तो देखिए परिमिति आपकी कितनी है, थर्टी टू, और तीनों भुजाएं कौन कौन सी हैं, इसकी दो बराबर भुजाओं की लंबाइयों का योग है पच्चीस, मतलब दोनों भुजाएं आपकी बराबर हैं। तो आपकी बारह सेंटीमीटर की दो भुजाएं दी हुई हैं, तो तीसरी भुजा की लंबाई बतानी है, तो तीनों भुजाओं का योग तीसरी भुजा को मान लेते हैं एक्स। तो पक्षांतर करते हैं तो बत्तीस में से बारह घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, आपका आ जाएगा twenty centimetre. Option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, ए सेंटीमीटर भुजा के एक समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी। तो मान लेते हैं समबाहु त्रिभुज में क्या होती हैं, तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। ए भुजा ये है तो ए ये भी होगी, तो ए ये भी होगी, और एक अगर लंब डाल देते हैं, लंब हम लोगों ने डाल दिया, तो ये कितनी भुजा हो गई, तो ये टोटल डिस्टेंस तो आपकी ए थी, तो इतनी अगर भुजा की बात करें तो ए बाई टू ये हो गई और ए बाई टू ये हो गई। ओके गाइस, और हम लोग इसको क्या करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय लगा देते हैं। कैसे लगाएंगे, तो त्रिभुज हम लोग कौन सा लेंगे, सबसे पहले त्रिभुज ये वाला ले, ले, ले लेते हैं। तो त्रिभुज इसको नाम भी दे देते हैं ए बी सी और ओ। तो त्रिभुज ओ सी बी में डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ कि क्योंकि आपको समझ में आ जाए। इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, कर्ण स्क्वायर। तो कर्ण स्क्वायर is equal to क्या होता है, आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। और कर्ण कितना है आपका, कर्ण है आपका ए, तो A square is equal to आधार कितना है, ए बटे दो, तो ए बटे दो का होल स्क्वायर। और लंबाई कितनी मानी हम लोगों ने, एच, एच, एच स्क्वायर। तो पचहत्तर करेंगे तो एच स्क्वायर is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट, सॉरी एच बराबर क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर हटाएंगे तो अंडर रूट लग जाएगा, तो ये हो जाएगा A square minus A square बटे चार। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, अंडर रूट में चार हो जाएगा एलसीएम, तो four A square minus A square, तो आपका निकल कर क्या आएगा, अंडर रूट में थ्री ए स्क्वायर बटे फोर, और बाहर निकालेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, ए बटे दो रूट थ्री, ये आपका आंसर हो जाएगा, या root three by two into A. तो option A is right answer है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई आठ सेंटीमीटर है, तो वर्ग का विकर्ण क्या होता है? वर्ग का विकर्ण क्या होता है आपका? वर्ग का विकर्ण ये होता है भुजा रूट टू, भुजा इंटू रूट टू। तो वर्ग का विकर्ण की लंबाई कितनी है? आठ, तो आठ रख देते हैं। भुजा हमें निकालनी है, वर्ग की भुजा बतानी है, तो भुजा इंटू रूट टू हो जाएगा। तो यहाँ से भुजा क्या हो जाएगी? भुजा is equal to आठ बटे रूट टू। अब क्या करेंगे, तो देखिए अब हम लोग परिमेयकरण कर देंगे रूट टू का, तो ये हो जाएगा रू आठ इंटू रूट टू बटे दो, तो दो से ये काटेंगे तो फोर रूट टू, तो ये हो जाएगा फोर इंटू रूट टू की वैल्यू होती है one point one four one four, multiply करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा five point six five centimetre. तो option D is right answer. Question है, पंद्रह मीटर की लंबाई तथा आठ मीटर की चौड़ाई वाले आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? तो आयत का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होगा? आयत का क्षेत्रफल ये होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। क्या हो जाएगा? लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई आपकी कितनी है? पंद्रह मीटर, चौड़ाई कितनी है? आठ मीटर। तो अन, तो मल्टीप्लाई कर देंगे पंद्रह में आठ का, तो एक सौ बीस वर्ग मीटर। तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, एक समांतर चतुर्भुज का आधार इसकी ऊंचाई का दुगना है। तो मान लेते हैं हम लोग क्या, ऊंचाई को x centimetre मान लेते हैं, ये हो गई आपकी हाइट। Then again इसका जो आधार है, बेस है, वो ऊंचाई का दोगुना है, तो आपका बेस कितना हो जाएगा? ऊंचाई का दोगुना, मतलब टू एक्स हो जाएगा। यदि समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल 144 वर्ग सेंटीमीटर है तो इसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए, मतलब x की वैल्यू बतानी है। तो समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है? तो ये होता है आधार गुणे ऊंचाई, ये होता है क्षेत्रफल। तो आधार आपका कितना है? टू एक्स, ऊंचाई कितनी है? एक्स, और क्षेत्रफल कितना है? एक सौ चौवालीस। तो दो से ये काटेंगे एक सौ चौवालीस, तो ये तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और ये हो जाएगा दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? अंडर रूट बहत्तर। तो अब हम लोग क्या करेंगे, बाहर निकालने के लिए बहत्तर के फैक्टर करेंगे। तो बहत्तर के फैक्टर करने के लिए क्या करेंगे, दो दो से काटेंगे तो दो तिया छः, दो छंग बारह, फिर दो से काटेंगे दो अट्ठे दो दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से काटेंगे दो नहीं अठारह, तीन से कटेगा, फिर फिर लास्ट में तीन से कटेगा। तो ये फैक्टर हो जाएंगे two into two into two, into three into three, दो दो के फैक्टर बन जाएंगे तो एक दो बाहर निकलेगा और एक तीन बाहर निकलेगा और अंदर बचेगा अंडर रूट टू। तो ये आ जाएगा आपका answer six root two. Option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.